हेलो, ये मेरे को कमेंट पास करो, ठीक है, कमेंट पास करो। चलिए बेटा, वही वाली कल वाली कहानी हो गई है। क्या हो गई है? कल वाली कहानी हो गई है। मैं पढ़ाते चल रहा हूं। <coughs> क्या कर रहा था ये देखो, ये पढ़ाते चल रहा था मैं, ये क्या कर रहा था, ये दो क्वेश्चन मैंने पढ़ा दिए। क्या कर दिए? दो क्वेश्चन। श्याम भैया ने कल जैसी घटना को आज फिर अंजाम दिया है, ठीक है, अपने काम में बिल्कुल पीछे नहीं हट रहे हो, सही तरीके से अंजाम दे रहे। तो ये 112 नंबर की क्लास है बेटा, मैं अपने कार्यक्रम में लगा था, दो क्वेश्चन मैंने पढ़ा दिए हैं, ठीक है। श्याम भैया शाबाश, इसकी पीडीएफ आपको यहाँ प्रोवाइड करवा दी जाएगी, ठीक है। ये रैपिड फायर फिर से बताऊं भैया, कल 10 बजे आपका रैपिड फायर रहेगा। कल 10 बजे क्या रहेगा आपका रैपिड फायर static gk का, सब अपन इसमें कल देखेंगे सारी की सारी चीजें। अपने काम को मैं खूबसूरती से अंजाम देता हूं और श्याम भैया भी अंजाम देते खूबसूरती से। ये हिंदी की क्लास सुबह 9 बजे, ज्योग्राफी की क्लास 10 बजे, static gk क्लास आपकी सेवा में हाजिर हूं मैं, रीजनिंग की क्लास 6 बजे, 7 बजे आपके जैन सर मैथ्स की क्लास लेंगे। ये आपका होमवर्क है, ठीक है। और कर्नाटक रत्न मरणोपरांत किसको मिला? पुनीत राजकुमार को, ठीक है। देखो बच्चे हंस रहे तुम पे। और रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता? 8 मई को। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने करी? जे जे थॉम्सन ने। और भाषा के आधार पर मिला राज्य कौन सा बना? आंध्र प्रदेश। और राष्ट्रीय खेल कौन से नंबर का था? 36वें नंबर का। चलिए अगले में क्या है फिर से बताऊं भैया, ओके ओके ओके, ठीक है, तो फिर से अगेन मैं बता रहा हूं, चलो तो <laughs> फिर से बताता हूं इसको, है ना। अब श्याम भैया को निपटो तुम, है ना। चलिए तो अब क्या होता है, तिरसठवां स्थापना दिवस 7 मई 2022 को मनाया गया। तो मनाया गया तो बीएसएफ की स्थापना कब होती है? तो बीएसएफ की स्थापना 1965 में होती है। अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान इसरो की स्थापना कब होती है? इसरो की स्थापना 15 अगस्त 1969 में होती है। डीआरडीओ की स्थापना बेटा कब? 1958 में होती है, आपको याद रखना है। डीआरडीओ दिवस कब मनाया जाता है? डीआरडीओ दिवस 1 जनवरी को मनाया जाता है। डीआरडीओ दिवस कब मनाते हैं? 1 जनवरी को। सीमा सड़क संगठन, तो सीमा सड़क संगठन ये आपका चाइना और पाकिस्तान, कौन सा बेटा? चाइना और पाकिस्तान। तो चाइना और पाकिस्तान, चाइना और पाकिस्तान, तो जो आपकी चाइना और पाकिस्तान है इन क्षेत्रों में सड़क के रख रखाव और निर्माण का कार्य देखता है। और सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब होती है? 1960 में इसकी स्थापना होती है। ये मैंने पढ़ा दिया आपको, ठीक है। इसको फिर से देखो एक बार आप, है ना। तो सीमा सड़क संगठन बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन बीआरओ की स्थापना सात मई उन्नीस सौ साठ को रक्षा मंत्रालय के तहत एक प्रमुख सड़क निर्माण एजेंसी के रूप में की गई थी। इसका आदर्श वाक्य है श्रमण सर्वम साध्य, ठीक है, सब कुछ कड़ी मेहनत के माध्यम से ही प्राप्त किया जा सकता है। चलिए अगला देखेंगे और अगले में फिर से देखते हैं इसको भी वापस से बेचारे को। <laughs> तो आ, मार्च 2022 में कैटलिन नोवाक, तो आपकी इटली की कौन बनी बेटा? तो इटली की बनी आपकी जॉर्जिया। कौन बनी आपकी? जॉर्जिया मेलोनी। तो जॉर्जिया मेलोनी कहाँ की है? तो जॉर्जिया मेलोनी आपकी इटली की है। ब्रदर्स पार्टी ऑफ इटली, इनकी पार्टी का नाम क्या है? ब्रदर्स पार्टी ऑफ इटली। तो brothers party of Italy, Italy इनकी पार्टी का नाम है, ठीक है। ये आपकी पीएम बनेगी आपकी इटली की। ब्राजील की कौन है? तो ब्राजील का बेटा लुल्ला दा सिल्वा, लुल्ला दा सिल्वा, ये दो बार पहले भी रह चुके हैं और तीसरी बार अब बनेंगे। और हंगरी की कौन है? तो हंगरी की कैटलिन नोवाक, ठीक है। तो हंगरी की कौन है? तो हंगरी की बेटा कैटलिन नोवाक है। सबसे युवा, सबसे युवा चौवालीस वर्ष की उम्र में क्या बनेगी ये? राष्ट्रपति बनी, आपको याद रखना है। तो ये आपके सामने है क्वेश्चन नंबर सेकंड, और सेकंड का आंसर होगा डी होगा, ठीक है। हंगरी की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित, ठीक है, ये आपके सामने दिखाई पड़ रही हंगरी की कौन है? कैटलिन, कैटलिन नोवाक, कहाँ की? हंगरी की, आपको याद रखना है। हाँ, हर्षवर्धन किस वंश के राजा थे? हर्षवर्धन, ठीक है, ठीक है, हर्षवर्धन कौन से राज्य के? ठीक है, हाँ क्लास नहीं होगी सर क्या? अरे क्लास चल तो रही है, है ना। चलिए आंसर करिए, हर्षवर्धन किस वंश के? गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश का संस्थापक था आपका श्रीगुप्त था। कौन था? श्रीगुप्त, ठीक है। चालुक्य वंश का संस्थापक कौन है? फटाफट आंसर कर दो आप। मौर्य वंश का संस्थापक भी कर दो आप, ठीक है। तो मौर्य वंश का संस्थापक कौन था? तो ये आपको याद रखना है कि जो मौर्य वंश है, देखो चालुक्य अलग अलग है, तो अलग अलग चालुक्य अलग अलग संस्थापक होंगे, ठीक है। तो ये आपका जो मौर्य वंश का संस्थापक कौन है? तो मौर्य वंश का संस्थापक आपके चंद्रगुप्त मौर्य है। कौन है आपके? चंद्रगुप्त मौर्य है, ठीक है। इसके अलावा ये वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश, ठीक है, तो वर्धन वंश या पुष्यभूति वंश, पुष्यभूति वंश को वर्धन वंश भी कहा जाता है। और इसके संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे पुष्यभूति। कौन थे इसके संस्थापक? तो इसके संस्थापक थे पुष्यभूति, आपको याद रखना है। पुष्यभूति ही संस्थापक थे, पुष्यभूति या वर्धन वंश के राजा थे हर्षवर्धन, ठीक है। हर्षवर्धन के समय में एक चीनी यात्री आया था जिनका नाम था हेनशांग। तो हर्षवर्धन के समय में चीनी यात्री आया था, कौन सा यात्री आया था? चीनी यात्री आया था हेनशांग। और हेनशांग ने किताब लिखी जिसका नाम क्या है? सी यू की। तो सी यू की नामक किताब के लेखक कौन है? यही है। और हर्षवर्धन के दरबार में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बाणभट्ट। क्या नाम था बेटा? बाणभट्ट। और बाणभट्ट ने किताब लिखी जिसका नाम क्या है? कादम्बरी। तो कादम्बरी के लेखक बाणभट्ट हैं। इसके अलावा आपका हर्षचरित। क्या है? हर्षचरित, ठीक है। तो हर्षचरित और कादम्बरी के लेखक बाण भट्टे हैं, जो किसके दरबार में थे? हर्षवर्धन के दरबार में थे। हर्षवर्धन के समय में चीनी यात्री आया था जिसका नाम था हेनसोंग, ठीक है। और इसने किताब लिखी कौन सी? सीयू की। और हर्षवर्धन कौन से वंश का था? पुष्यभूति। पुष्यभूति वंश को वर्धन वंश कहा जाता है, जिसकी स्थापना कौन करेगा? पुष्यभूति करेगा। चलिए, तो ये आपके सामने है, वर्धन वंश हो गया है। अगला देखेंगे, लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु सीमा कितनी? जरा फटाफट आंसर करो, वीडियो को दबा के लाइक शेयर करते जाओ, है ना। कल आपका मैराथन रहेगा दस बजे, ठीक है। चलिए, लोकसभा चुनाव के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम आयु सर 18 वर्ष, तो 18 वर्ष सर वोट डालने की, ठीक है। तो वोट डालने की क्या है? तो वोट डालने की उम्र 18 वर्ष, ठीक है। ये आपका मन कर रहा है कि नहीं सर मैं तो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ूंगा, तो लड़ो जब 35 के हो जाओ। आपका मन कर रहा है कि सर नहीं मैं तो राज्यपाल बनूंगा, तो बनो जब 35 के हो जाओ तब, ठीक है। यहां पर सर आपका मन कर रहा है कि सर मुझे तो राज्यसभा का सदस्य बनना, तो बनो, कोई दिक्कत नहीं जब 30 के हो जाओ तब। और सर आपको लग रहा है कि नहीं सर मुझे तो विधान परिषद का सदस्य बनना है, कब किसका बनना है? विधान परिषद का, तो बनो 30 में। यहां पर सर क्या है, सर मुझे पीएम बनना, बन जाओ 25 के हो जाओ। मुझे सीएम बनना, बन जाओ। सर मुझे लोकसभा का चुनाव लड़ना है, लड़ लो जब 25 के हो जाओ। सर मुझे विधानसभा का चुनाव लड़ना है, लड़ लो जब आप 25 के हो जाओ तब। ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर और फोर का आंसर बेटा क्या होगा? फोर का आंसर होगा 25। फोर का आंसर क्या होगा? तो फोर का आंसर होगा आपका 25। बाकी सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। अगर पूछे कि सर सुप्रीम कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज कितनी है? पैंसठ वर्ष है। सर हाई कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज कितनी है? बासठ वर्ष है। सर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज की रिटायरमेंट एज कितनी है? साठ है। चलिए अगला देखेंगे, ये सारे अधिकारियों की आयु बता दी मैंने आपको। अगला देखेंगे, निम्नलिखित कथनों में से कौन भारत के बारे में सही नहीं है, ठीक है। फटाफट जरा इसका आंसर कर दिए, ठीक है, फटाफट से आंसर कर दीजिए, फटाफट से, ठीक है। थोड़ा संभल के बैठना, थोड़ा संभल के बैठना है ना, गिर विर मत जाना। भारत विश्व का पांचवा बड़ा देश है सर, पांचवा नहीं हमारी मैडम ने सातवां पढ़ा है, ठीक है। तो बहुत सही पढ़ा है आपकी मैडम ने। सर पांचवा कौन सा है आप बता दो, तो पांचवा बेटा ब्राजील है। पांचवा कौन सा आपका? ब्राजील है। तो पहला तो गलत हो गया है। यह स्थल मंडल के कुल क्षेत्र का लगभग 2.4 प्रतिशत भाग अधिकृत किए, बिल्कुल सही है। ये समूचा भारत उष्ण कटिबंधी, ठीक है, तो उष्ण कटिबंधी और उपोष्ण, उपोष्ण और उष्ण, ठीक है, तो उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधी क्षेत्र में आएगा, है ना, ये दोनों क्षेत्र में आता है। तो ये वाला भी एक तरीके से गलत हो गया है। साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर का उपयोग भारतीय मानक समय को निर्धारित करने के लिए किया जाता है, बिल्कुल सही है साहब, क्या है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो बिल्कुल क्या है, सही बोले आप, ठीक है, क्या है, सही बोले हैं, ठीक है। तो आपको मैंने ट्रिक बताई थी कि भाई मानक, भारतीय मानक समय रेखा पांच राज्यों से गुजरती है, मैंने आपको बताया था मौका है, क्या है, अरे मौका है, काय का मौका है, तो आपके मध्य प्रदेश से गुजरेगी, आपके उत्तर प्रदेश, सबसे पहले उत्तर प्रदेश का जो नैनी इलाहाबाद के पास में, ठीक है। इसके अलावा क्या होता है, ओ मतलब उड़ीसा होता है, अरे ओ मतलब क्या होगा लल्ला, तो ओ मतलब उड़ीसा होता है सर। उसके बाद में सी मतलब क्या होता है, अरे सी मतलब आपका छत्तीसगढ़ होगा, क्या होगा आपका छत्तीसगढ़ होगा। सर ए मतलब क्या होता है? ए मतलब आपका आंध्र प्रदेश है, मौका मारो चौका, ठीक है। चलिए तो आंसर क्या होगा इसका? इसका आंसर दो सही है और चार सही है, तो दो और चार कहाँ है? तो दो और चार इसका आंसर बेटा क्या होगा आपका? डी इसका आंसर होगा। क्या होगा इसका आंसर? डी होगा। तो फाइव का आंसर बेटा डी होगा। चलिए ये आप देख सकते हैं आपके सामने भारत क्या है, सातवां बड़ा देश है। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध वाक्य है, अशुद्ध शब्द कौन सा है? अशुद्ध शब्द, ठीक है। देखो इस अशुद्ध शब्द में थोड़ा सा डिस्प्यूट चल रहा है, कुछ बच्चे बोल रहे सर ये भी तो आ, गलत है और ये सही है, ठीक है। तो ये आप इसका आंसर मुझे करके बता दो फटाफट, है ना। सर जी सभी क्वेश्चन तो आपने करवा दिए क्लास, है ना। अरे भैया लाइव क्लास है, ठीक है, तुमको दिख नहीं रहा, रोज सफेद कलर का कपड़ा पहन के आता हूँ, आज अलग ड्रेस पहन के आया हूँ। <laughs> चलिए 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 फटाफट फटाफट, कौन किसका नाम ले रहे? अरे भैया स्पीड से मतलब नहीं, रिवीजन करवा रहा हूँ, ठीक है। इसका आंसर करो आप, ठीक है। हाँ हाँ हाँ, अशुद्ध वाक्य, ठीक है। रचयित्री तो सही है, रचयित्री तो क्या है, सही है, ठीक है। ये आपका जो सरोजनी क्या है, सरोजनी, ठीक है। तो ये सरोजनी ऐसा आएगा, सरोजिनी, ठीक है। तो सरोजनी क्या आएगा, ऐसा आएगा। तो सिक्स का आंसर क्या होगा, सी होगा, ठीक है। नियासिन की कमी के सभी लक्षण सिवाय है, ठीक है। नियासिन की कमी, नियासिन की कमी, नियासिन की कमी के सभी लक्षण सिवाय। चलिए इसका आंसर करिए। हाँ रोज ही अच्छा लगता हूं मैं। चलो तो नियासिन, नियासिन कौन से विटामिन का नाम है? बी थ्री का क्या है? तो बी थ्री का फटाफट बता दो आप। और बी सेवन का क्या है? बी सेवन का मैंने आपको पढ़ाया था, इसका आंसर करिए फटाफट, ठीक है। मैंने आपको पढ़ाया था three D, three D, three D, three D, ठीक है। इसको समग्र रूप से क्या कहा जाता है? पेलेग्रा, ठीक है। तो समग्र रूप से इसे क्या कहा जाता है? पेलेग्रा। तीन डी आते हैं इसमें, तीन डी में डायरिया हो गया है, डेमेंशिया हो गया है, पागलपन मतलब भूलने की बीमारी, और डर्मेटिस हो गया है आपका, डर्मेटाइटिस मतलब ये जो स्किन से संबंधित बीमारी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, त्वचा संबंधित, तो डर्मेटिसिस हो गया है, और डेमेंशिया आपका पागलपन भूलने की बीमारी, डायरिया थ्री डी हो गया है। जो आपका बाल झड़ना, ये मैंने आपको क्या बताया था, तो बी सेवन, बी सेवन क्या होता है? तो बी सेवन आपका बायोटिन, बी सेवन क्या होता है? बायोटिन, बाल झड़ना, ये आपको याद रखना है। इसका आंसर बेटा क्या होगा? इसका आंसर होगा ए। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर सेवन का आंसर होगा ए होगा। चलिए ये आपके सामने देखो आप, ठीक है। तो ये आपका जो नियासिन है, क्या है? नियासिन, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया है? बी सेवन, ठीक है। बी सेवन ये क्या हो गया आपका? बायोटिन हो गया। क्या हो गया आपका? बायोटिन हो गया। और ये आपका जो बी थ्री है, क्या है? B three, vitamin B three niacin की कमी के लक्षण के सिवाय है, तो बी सेवन ये बायोटिन हो जाता है। ये सभी लक्षण आपके किसके हैं? तो सभी लक्षण आपके उसके हैं बी थ्री के। चलिए ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। ओसीआर का फुल फॉर्म फटाफट आंसर करिए, ओसीआर का फुल फॉर्म, ठीक है। सर मेरे को भूलने की बीमारी, ओके बेटा करता हूं तुम्हारा इलाज।
हम्म फटाफट आंसर कर दीजिए। हाँ उसको मैं देखता हूँ अभी, हिंदी वाले को देखूंगा। चलिए सर का फैन, नमस्कार भाई। चलिए फटाफट आंसर करो। ओसीआर का फुल फॉर्म, ठीक है, ऑप्टिकल कैरेक्टर, ठीक है, ऑप्टिकल कैरेक्टर, ऑप्टिकल कैरेक्टर कहां पर है, ठीक है, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, ऑप्टिकल कैरेक्टर, ठीक है, इसका बी वाला आंसर आएगा। क्या आएगा, बी वाला इसका आंसर आएगा। क्या आंसर आएगा, बी आंसर आएगा। चलिए अगला देखेंगे, ये ओसीआर का फुल फॉर्म आपके सामने है, प्रकाश वर्णों की पहचान करना, ठीक है। चलिए नवरोज उत्सव किसके साथ जुड़ा हुआ, नवरोज उत्सव किसके साथ जुड़ा, इसका आंसर करिए। नवरोज फेस्टिवल, इसको नवरोज को स्टार्ट किसने किया था, तो नवरोज को स्टार्ट किया था, आपको पता होगा, मैंने इतिहास में पढ़ाया है, बलबन ने नवरोज को स्टार्ट किया था। इस नवरोज पर बैन किसने लगाया था, तो नवरोज पर बैन लगाया था आपके औरंगजेब ने। तो औरंगजेब ने क्या लगाया था, इस पर बैन लगाया था। तो औरंगजेब ने इस पर क्या लगाया था, बैन लगाया था। इसको स्टार्ट कौन करेगा, तो इसको स्टार्ट करेगा आपका कौन, तो स्टार्ट करेगा बलबन, बैन लगाएगा औरंगजेब। ये ईरानी, ठीक है, ईरानी या पारसियों का नौ वर्ष का त्योहार, ईरानी पद्धति पर आधारित पारसियों का नया वर्ष के रूप में इसको सेलिब्रेट करते हैं। तो इसका आंसर क्या आएगा, पारसी नौ वर्ष, इसको नए वर्ष के रूप में मनाया जाता है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए तो नाइन का आंसर बेटा क्या होगा, नाइन का आंसर होगा बी। नेक्स्ट में हम देखेंगे, और नेक्स्ट में ये है, भारत ने किस देश को हराकर क्रिकेट महिला एशिया कप 2000 महिला एशिया कप जीता है, 2022 जीता है। किसको हराकर जीता अपन ने, तो देखो पुरुष का किसने जीता है बेटा, तो पुरुष वाला जो जीता है, पुरुष वाला एशिया कप, ठीक है, तो जो पुरुष वाला एशिया कप है वो जीता आपके किसने, तो वो जीता आपके श्रीलंका ने। किसको हराकर जीता है, पाकिस्तान को। तो पाकिस्तान को हराकर, पाकिस्तान को हराकर कौन जीतेगा आपका, श्रीलंका जीतेगा। श्रीलंका जीता, पाकिस्तान हारा। अब महिलाओं का पूछा है तो महिलाओं का टोटल आठ बार हुआ, इसमें सात बार किसने जीता है, भारत ने। एक बार गलती से बांग्लादेश जीत गया। और इस बार अपन ने किसको हराया है, तो इस बार श्रीलंका को हराया। किसको हराया बेटा, श्रीलंका को हराया, ठीक है। तो किसको हराया है, श्रीलंका को हराया, आपको याद रखना है। तो क्वेश्चन नंबर टेन, और टेन का आंसर क्या होगा, टेन का आंसर होगा डी होगा, ठीक है। ये आपके सामने है ना, एशिया टीम जीती और किसको हराया, श्रीलंका को हराया। श्रीलंका को सात विकेट से, सातवीं बार चैंपियनशिप रहा है। एक बार बांग्लादेश जीता है और टोटल आठ बार हुआ, सात बार भारत जीतेगा, ठीक है। इसके अलावा गोस्वामी धीरज, इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए, गोस्वामी धीरज, ठीक है। Your teaching style super sir, और इन्होंने बोला ग्रेट, ओके thank you दोस्त। चलिए इसके बाद में सुनीता मार्को, तो Sunita Marco, Goswami Dheeraj, Gabbar is back, ठीक है, गब्बर चौहान, ठीक है, तो गब्बर चौहान ने आंसर किए हैं, क्रिकेट फैंस क्लब, ठीक है। तो इसके अलावा शिवानी यादव, तो Shivani Yadav cricket fan club, Sunita Marco, Gabbar Chauhan, Goswami Dheeraj, सभी के लिए तालियां, सभी लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किए हैं। अगले में देखेंगे a little book of India पुस्तक को किसने लिखा है, a little book of India पुस्तक को किसने लिखा, जरा इसका आंसर करिए फटाफट से, ठीक है।
आजाद हुआ था भारत। भारत की अभी क्या मनाई गई है? पिचहत्तरवीं। क्या मनाई गई बेटा? पिचहत्तरवीं हमने बनाया अमृत महोत्सव, ठीक है। तो पिचहत्तरवां अमृत महोत्सव मनाया, उसी उपलक्ष्य में बुक लिखी गई है। अभी तक की यात्रा है, इसमें आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विशेषताओं के बारे में उल्लेख किया गया। आध्यात्मिक और सांस्कृतिक विशेषताओं का इसमें जिक्र किया गया है। जो पिचहत्तरवीं अपन ने बनाई अभी क्या अमृत महोत्सव बनाया, उसी उपलक्ष्य में इस किताब को लिखा गया है। और किताब के लेखक कौन है? लिटिल बुक ऑफ इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन है बेटा? रस्किन बॉन्ड है। रस्किन बॉन्ड है, मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। ये रस्किन बॉन्ड है। A little book of India celebrating seventy fifth years of independent, ठीक है। तो पिचहत्तरवीं अपन ने जो बनाई अभी जो आपका अमृत महोत्सव नामक नई पुस्तक का विमोचन किया है, इसमें भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तर वर्ष होने के अवसर पर यह लिखा गया। इसमें आध्यात्मिक और भौतिक विशेषताओं के बारे में उल्लेख किया गया। पिचहत्तर वर्ष की कहानी बताई गई है। चेराव का लोक नृत्य है, चेराव, ठीक है। चेराव कहाँ का लोक नृत्य? फटाफट से आंसर करिए। चेराव कहाँ का लोक नृत्य है? चेराव कहाँ का, ठीक है, चेराव कहाँ का लोक नृत्य है, ये भी आपको मैंने पढ़ा दिया है। राजस्थान में क्या होता है? राजस्थान में आपका काल बेलिया, ठीक है। तो राजस्थान में क्या होता है? तो राजस्थान में आपका काल बेलिया होता है। राजस्थान में क्या होता है? कालबेलिया होता है। राजस्थान में आपका कालबेलिया होता है। गुजरात में आपका डांडिया हो गया, गुजरात में डांडिया हो गया, ठीक है। इसके अलावा चेराव फेस्टिवल आपके मिजोरम में, ठीक है, इसको बम्बू नृत्य भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बम्बू। इसको बांस की सहायता से इसको किया जाता है। किसकी सहायता से? बांस की सहायता से किया जाता है। तो ट्वेल्व का आंसर बेटा क्या होगा? ट्वेल्व का आंसर ए होगा। डिटेल आज बिल्कुल नहीं बताऊंगा क्योंकि ऑलरेडी हम इसको कर चुके हैं, ठीक है। रेडियो धर्मिता नापी जाती है, रेडियो धर्मिता बैरोमीटर, ठीक है। बैरोमीटर से क्या मापा जाता है? वायुमंडलीय आर्द्रता, ठीक है। तो वायुमंडलीय, ठीक है, ये आपको याद रखना है। बैरोमीटर से क्या? वायुमंडलीय, ठीक है। तो वायुमंडलीय आर्द्रता ये आपको याद रखना है। वायुमंडलीय आर्द्रता आपका जो प्रेशर, ठीक है, तो वायुमंडलीय आर्द्रता बैरोमीटर इसकी आपको याद रखना है। कैलोरीमीटर, इसमें उष्मा की मात्रा ज्ञात करते हैं। क्या करते हैं? उष्मा की मात्रा, उष्मा की मात्रा ज्ञात करते हैं, ठीक है। इसके अलावा ये क्रोनोमीटर, ये जलयान पर लगाया जाता है। किस पर बेटा? जलयानों पर, ठीक है। तो जलयानों पर लगाया जाता है ये टाइम को देखने के लिए, टाइम को देखने के लिए। और गीगर मूलर काउंटर रेडियोधर्मिता को ज्ञात करने के लिए आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये क्या है? आर्द्रता ज्ञात करने के लिए आपका बैरोमीटर का प्रयोग करते हैं। तो इसका आंसर थर्टीन का क्या होगा? ए होगा, ठीक है। रेडियो धर्मिता और विकिरण मापने में जिसका प्रयोग किया जाता है गीगर मूलर काउंटर। किसने भूमि मापने का पैमाना गज सिकंदरी का प्रचलन कराया था? गज सिकंदरी का प्रचलन कौन कराएगा बेटा? ठीक है, फटाफट आंसर करो। सिकंदर शाह सूरी, ये शेर शाह सूरी का क्या था? वंशज था। शेर शाह सूरी का एंसेस्टर या वंशज हुआ करता था। शेर शाह सूरी का क्या था ये? एंसेस्टर या वंशज था।
सिकंदर महान कहाँ के शासक थे? यूनानी शासक थे। मकदूनिया, मैसिडोनिया यूनान के शासक थे। सिकंदर लोधी, सिकंदर लोधी के बचपन का नाम क्या था? तो निजाम शाह। क्या नाम था इसके बचपन का नाम? निजाम शाह था। सिकंदर लोधी ने भूमि मापने का पैमाना बनाया था। ये गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था। किस नाम से बेटा? गुलरुखी उपनाम से कविताएं लिखता था। इसके समय में आपको कबीरदास जी देखने को मिलेंगे। कौन देखने को मिलेंगे? कबीरदास जी। सब मैंने करवा दिया है। तो 14 का आंसर होगा ए, ठीक है। सिकंदर लोधी है, गले की बीमारी के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। प्रधानमंत्री कौन बनता? लोकसभा में बहुमत दल का नेता है। तो चले जो भी आंसर आप कर दो। तो प्रधानमंत्री की पीएम की नियुक्ति कौन करेगा? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा आपका कौन बेटा? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करेगा आपका कौन? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करेगा। कौन सा आर्टिकल के तहत? 75 अनुच्छेद के तहत, ठीक है। तो 75 अनुच्छेद के तहत करेगा। और प्रधानमंत्री जो आपकी मंत्री परिषद होती है, ठीक है, मंत्री परिषद, तो ये जो आपकी मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद का उल्लेख 74 में है। मंत्री परिषद किसके लिए है? तो मंत्री परिषद राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए। तो राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए क्या होगी? तो राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए, तो राष्ट्रपति की सहायता और सलाह के लिए मंत्री परिषद होगी। मंत्री परिषद का प्रमुख कौन होता है? पीएम होता है। पीएम की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। आर्टिकल 75 में लिखा है। और ये क्या होता है? लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है। क्या होता है? बहुमत दल का नेता होता है। तो 15 का आंसर क्या होगा बेटा? तो 15 का आंसर ए होगा। ये दिखा आपके सामने 75। 20 जून को कौन सा दिवस मनाया जाता है? फटाफट आंसर करो। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस कब मनाया जाता है? 23 जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाते हैं? 21 जून को मनाते हैं। कब से मनाते हैं? 2015 से मना रहे हैं। विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाते हैं? तो 14 जून को मनाते हैं। तो विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाएंगे? तो 20 जून को विश्व शरणार्थी दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ये आपके सामने ये सब पढ़ा दिया मैंने। तीनों ओर से घिरा, जल से घिरा स्थल क्षेत्र क्या कहलाता है? अगर चारों ओर से जल से घिरा है, मान लो श्रीलंका है, ठीक है, तो चारों ओर से जल से घिरा है तो ये क्या कहलाएगा? तो चारों ओर से जल से घिरा जो क्षेत्र है, चारों ओर जल से घिरा क्षेत्र क्या कहलाता है? द्वीप कहलाता है, ठीक है। और ये हमारा इंडिया है, ठीक है। तो ये इधर पानी है, इधर पानी है, ये जो आपका प्रायद्वीप वाला जो क्षेत्र हो गया, क्या हो गया आपका? प्रायद्वीप वाला जो क्षेत्र हो गया है, जो तीनों ओर से जल से घिरा है, क्या है? तीनों ओर से जो जल से घिरा और एक तरफ लैंड से घिरा क्षेत्र, वो क्या कहलाता है? तो वह कहलाता पेनिनसुला, आपका प्रायद्वीप कहलाता। तो भारत का नीचे वाला क्षेत्र कैसा है? प्रायद्वीप है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये देखो आपका ये द्वीप हो गया जो चारों ओर जल से घिरा है, ये भारत हो गया, ये भारत का निचला वाला क्षेत्र जो तीनों ओर से जल से घिरा है, ये आपका क्या हो गया है? प्रायद्वीप हो गया बेटा। चलिए ये मैंने आपको पढ़ा दिया। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह 2022 की थीम क्या थी, ठीक है। अच्छा अच्छा खाओ, जबरदस्त पौष्टिक पोषण, ठीक है, पोषण पोषण, ठीक है। तो 1 से लेके 7 सितंबर, 1 से लेके 7 सितंबर, ठीक है, 1 से लेके 7 सितंबर तक क्या मनाते हैं? तो 1 से लेके सात सितंबर तक मनाते हम क्या, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाते एक से लेकर सात सितंबर तक। और इसकी थीम क्या थी, सेलिब्रेटेड वर्ल्ड ऑफ फ्लेवर्स, ठीक है। तो सेलिब्रेटेड वर्ल्ड ऑफ फ्लेवर्स ये आपको याद रखना है, इसकी क्या है, थीम है। तो 18 का आंसर बेटा क्या होगा, बी होगा, ठीक है। खूब खाओ, दबा के खाओ और दबा के पढ़ो, ठीक है। ये लो अच्छे अच्छी भोजन आप कर सको, आपकी कोई दिक्कत नहीं, हरी सब्जी खाओ, जो मन करे वो खाओ। पहला भक्ति आंदोलन किसके द्वारा आयोजित किया गया था, गुरु नानक। गुरु नानक का जन्म मैंने आपको बताया था कब, 1469 में। कहां पर बेटा, तलवंडी सर, तलवंडी, तलवंडी ननकाना, ठीक है, तलवंडी ननकाना कहां पर था आपका, तो तलवंडी ननकाना आपका पाकिस्तान में है। और इनकी मृत्यु कब होती है, 1539 में, करतारपुर, ठीक है, करतारपुर, करतारपुर सर डेरा बाबा, बिल्कुल करतारपुर डेरा बाबा दोनों पाकिस्तान में पड़ता है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो करतारपुर डेरा बाबा पाकिस्तान में। और जो रामानुज है, रामानुज, ठीक है, इनका जन्म तमिलनाडु के पेरम्बदूर में, तमिलनाडु के पेरम्बदूर में हुआ था, ठीक है। वैष्णव संप्रदाय को बिलोंग करते हैं कौन से बेटा, वैष्णव, ठीक है। तो वैष्णव, ठीक है, तो वैष्णव ये आपको याद रखना कौन सा आपका जो वैष्णव, ठीक है। तो वैष्णव कम्युनिटी, वैष्णव संप्रदाय को बिलोंग करते हैं और भगवान की उपासना इन्होंने सगुण रूप में करी थी। तो 19 का आंसर क्या होगा, डी होगा। ये आपके सामने आपको दिखाई पड़ रहे हैं, ठीक है। चलिए तपेदिक टीबी, टीबी की बात बताई गई है, तो टीबी दिवस कब मनाते हैं, तो टीबी दिवस मनाते हैं आपका 24 मार्च को मनाते हैं। और टीबी से क्या प्रभावित होता है ज्यादा आपका, तो लंग्स ज्यादा प्रभावित होता है। क्या होता है, फेफड़े बोले तो लंग्स, ठीक है, तो फेफड़े बोले तो लंग्स ज्यादा प्रभावित होते हैं। 24 मार्च को टीबी दिवस मनाते हैं। टीबी किसकी बीमारी है, तो बेटा बैक्टीरियल डिजीज, क्या है, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी है। तो बैक्टीरियल डिजीज, बैक्टीरिया से होने वाली बीमारी से हम, ठीक है, कौन सी आपकी टीबी, ठीक है। बैक्टीरिया का नाम क्या है, माइक्रोबैक्टीरियम, क्या है, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है। तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, ठीक है, तो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस क्या है, इसके बैक्टीरिया का नाम है। टीबी दिवस कब मनाते हैं, तो टीबी दिवस आपका मनाया जाता है कब मेरे लाल लाली, तो टीबी दिवस मनाया जाता है आपका कब, 24 मार्च को मनाया जाता है। टीबी बैक्टीरियल बीमारी है। और टीबी को किसने, हाँ, एडवर्ड जेनर ने किसका टीका खोजा था, चेचक का। किसका बेटा, चेचक का। लुइस पास्चर ने रेबीज का टीका खोजा था, किसका, रेबीज का। और जोनास साल्क, इन्होंने पोलियो वैक्सीन खोजी थी, किसको बेटा, पोलियो, ठीक है। तो पोलियो वैक्सीन को किसने खोजा था, तो पोलियो वैक्सीन को जोनास साल्क ने खोजा था। अल्बर्ट साबिन, इन्होंने ओरल पोलियो वायरस जो आप दो इतना दो बूंद जिंदगी के, ठीक है, तो उसको इसमें खोजा था किसने, अल्बर्ट साबिन ने। और जो आपका अल्बर्ट कैलमेट और केमिल गुएरिन, ठीक है, इन्होंने क्या करा था, इन्होंने बेटा जो टीबी का टीका इसको खोजा था। और ये आपको याद रखना है जो आपका है ना, और इसका संक्रमित होने के लिए बीसीजी का टीका लगाते हैं। बीसीजी का फुल फॉर्म आपको याद रखना, काय का टीका लगाते हैं, बीसीजी का, ठीक है। तो बीसीजी का बेसिलस कैलमेट गुएरिन, ठीक है, बेसिलस कैलमेट गुएरिन इसका क्या है फुल फॉर्म, बाकी सब मैंने आपको पढ़ा दिया है। और राहुल सिरतुरे, ठीक है, तो राहुल सिरतुरे इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए। कुंदन सर एक लाइट है जो खुद जलकर हमारे भविष्य को ब्राइट करते, बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच बेटा, ठीक है। लापतागंज, लो नाम इनका क्या है, लापतागंज, ठीक है। तो लापतागंज राहुल सिरतुरे, ठीक है, एन एंजल, ठीक है, तो एंजल आयशा, ठीक है, तो एंजल आयशा, राहुल सिरतुरे और लापतागंज, इसके अलावा आशु आशु सिंघल, ठीक है, तो आशु सिंघल इन्होंने भी अच्छे आंसर किए हैं। तो आशु सिंघल और एंजल आयशा, राहुल सिरतरे, लापतागंज, चारों के लिए तालियां, चारों ने बहुत अच्छे आंसर किए हैं। नेक्स्ट देखेंगे, कोशिश ऐसी करना चाहिए कि हारते हारते कब जीत जाओ पता भी ना चले, ठीक है, तो कोशिश ऐसी करो बेटा, देखो आप वीडियो को लाइक और शेयर करते जाओ, मैं अपना काम करते जा रहा हूं, तुम अपना काम करते जाओ, ठीक है। चलिए तो फटाफट क्या बोला यहाँ पर कि श्याम कोशिश ऐसी करना चाहिए कि हारते हारते कब जीत जाओ, हमको पता ही नहीं चला कि हम कब जीत गए, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे, खेलो चौथे खेलो इंडिया गेम, चौथा खेलो इंडिया गेम, ठीक है, फटाफट आंसर करो, ठीक है। तो चौथे खेलो इंडिया गेम, ठीक है, हाँ ना, शुरुआती समय में इसको क्या कहा जाता था? शुरुआती समय में इसको खेलो इंडिया स्कूल गेम कहा जाता था, खेलो इंडिया, खेलो इंडिया स्कूल गेम के नाम से इसको जाना जाता था, बट इसका नाम चेंज कर दिया, आगे चलकर क्या कर दिया, आ, खेलो इंडिया यूथ गेम कर दिया। और पहली बार 2018 में ये कहाँ हुए थे? तो पहली बार 2018 में नई दिल्ली में हुए हैं। सर चौथा पूछा, चौथा बताओ आप तो, तो चौथा बेटा कहाँ पर? तो चौथा आपके पंचकुला में। सर पंचकुला कहाँ पर? तो पंचकुला आपके हरियाणा में, पंचकुला हरियाणा में चौथा हुआ था। सर पांचवा कहाँ होगा? तो पांचवा आपके मध्य प्रदेश। और सर मध्य प्रदेश में कहाँ पर? आपके भोपाल में। सर इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम बेटा धाकड़ थी। क्या थी? धाकड़। टॉप किसने करा? हरियाणा ने। कितने पदक जीते? 137। सर सेकंड पे महाराष्ट्र था 125, बिल्कुल सही पकड़े विनोद, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया है? तो क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर होगा बी होगा। क्या होगा? बी होगा। चलिए, आम लोगों के लिए हवाई यात्रा को सस्ती और आसान बनाने के लिए केंद्र सरकार ने उड़ान योजना को कब शुरू किया था? उड़ान योजना को कब शुरू किया गया? फटाफट आंसर कर दो। उड़ान योजना, उड़े देश का आम नागरिक, उड़े देश का आम नागरिक, उड़ो उड़ो तुम भी उड़ो, ठीक है। तेईस सितंबर 2018 को आयुष्मान भारत योजना, क्या है बेटा? आयुष्मान भारत योजना, ठीक है। तो आयुष्मान भारत योजना, आयुष्मान भारत योजना की घोषणा कब? तेईस सितंबर 2018 और 25 से इसको क्या कर दिया? इंप्लीमेंट या लागू कर दिया। उड़े देश का आम नागरिक 21 अक्टूबर 2016, 21 अक्टूबर 2016 में उड़ान योजना को क्या किया जाता है? स्टार्ट किया जाता है, ठीक है, उड़े देश का आम नागरिक। चलिए इसके अलावा ये संडे आपका टेस्ट रहेगा, ठीक है, तो संडे आप देख सकते हैं किसका टेस्ट रहेगा, शेड्यूल आपके सामने है। कल अपनी क्लास भी रहेगी बेटा 10 बजे। चलिए, हाँ, हड़प्पा ईंटों के माप का अनुपात क्या है? तो माप का अनुपात क्या है इसका? तो लंबाई चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई, लंबाई चौड़ाई मोटाई, ठीक है, तो चार अनुपात दो अनुपात एक अनुपात, ये आपको याद रखना है, ये इसका अनुपात है। जो हड़प्पा है, हड़प्पा ये आपका कहां पर पड़ता है? तो जो हड़प्पा है, ये हड़प्पा नामक क्षेत्र आपका पाकिस्तान में पड़ता है। कहां पड़ता है बेटा? पाकिस्तान। और पाकिस्तान के कौन से प्रांत में है? तो पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में कौन सी नदी किनारे है? रावी नदी के किनारे। और रावी नदी के लेफ्ट हैंड साइड पर है, रावी नदी के लेफ्ट हैंड साइड पर है। तो चार अनुपात दो अनुपात एक क्या है? हड़प्पा में ईंटों का आकार है। हड़प्पा में जो पकी हुई ईंटें, क्या बेटा आपकी पकी हुई ईंटें, ठीक है, तो जो पकी हुई ईंटें हैं, पकी हुई ईंटों को क्या कहा जाता है? तो पकी हुई ईंटों को कहा जाता है, पकी हुई ईंटों को क्या कहा जाता है? तो पकी हुई ईंटों को टेराकोटा कहा जाता है। ये सब मैंने पढ़ा दिया बेटा, इसलिए स्पीड में आप पढ़ा रहा हूं, आपको रिवीजन करवा रहा हूं, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे। अगला, निम्न में से किसने कभी भारत के प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला? किसने कार्यभार नहीं संभाला? फटाफट जरा आंसर कर दो एक बार, किसने कार्यभार नहीं संभाला है, ठीक है। गिर तो नहीं रहे हो तुम आपस में? चलो, तो कौन, हाँ, तो प्रधानमंत्री का संविधान में कोई उल्लेख नहीं। उप प्रधानमंत्री का संविधान में क्या है? उप प्रधानमंत्री का संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। व्यक्ति के रूप में अभी तक सात व्यक्ति बने हैं। क्या बने आपके उप प्रधानमंत्री? टोटल अभी तक आठ उप प्रधानमंत्री रह चुके हैं, परंतु व्यक्तिगत रूप से सात रहे हैं, ठीक है। तो इसमें मोरारजी देसाई रहे, वीपी सिंह क्या रहे हैं? वीपी सिंह 1989 से लेके 90 तक क्या रहे हैं? ये भारत के पीएम रहे। भारत के क्या रहे हैं? पीएम रहे। भारत के क्या रहे बेटा? प्रधानमंत्री रहे। तो 24 का आंसर क्या होगा? 24 का आंसर होगा ये आपका सी वाला होगा, चौधरी चरण सिंह, मोरारजी देसाई, देवीलाल, लाल कृष्ण आडवाणी, ठीक है, चरण सिंह हो गए, जगजीवन राम हो गए, ये सब क्या रहे? उप प्रधानमंत्री। भारत के संविधान में उप प्रधानमंत्री के पद का उल्लेख नहीं है, ठीक है। आगे देखेंगे नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट में बेटा अगले देखते हैं, एक सेकेंड, ठीक है, नेक्स्ट में देखते हैं, अगली वाली फाइल अपन ओपन करते हैं। चलिए, हम्म पूरा रिवीजन कर लेंगे अपन पूरा सप्ताह। कैसा लगा आप थोड़ा कमेंट के माध्यम से मुझे बताइएगा, ठीक है। और कल तो अपना नया ही रहेगा जो भी रहेगा। चलिए अगला देखेंगे, ये कल अपना रैपिड फायर रहेगा, आपको ध्यान रखना है। ये कल 10 बजे आप सभी को आना इसी चैनल पर, ठीक है। कल क्या करना है, सबको जो बच्चे रिकॉर्डेड देख रहे हैं उनको भी 10 बजे कल आना है इसी चैनल पर बेटा, है ना। चलिए, विश्व की सबसे अधिक लवणी सागर झील, ठीक है, लवणी सागर झील, ठीक है, ग्रेट साल्ट लेक, ये आपकी कहाँ पड़ती है? ये यूएसए में पड़ती है, आपको याद रखना है। इसमें लवणता कितनी है? 220 है, ठीक है। मृत सागर ये जॉर्डन, जॉर्डन और इसराइल की बॉर्डर पर, जॉर्डन और इजराइल, ठीक है, तो जॉर्डन और इजराइल की बॉर्डर पर है, इजराइल की बॉर्डर पर 238 की लवणता है। और आपकी वॉन लेक, वॉन लेक कहां पर पड़ती है? तो वॉन लेक आपकी तुर्की में है, इसकी 333 या कहीं कहीं 330 भी लिखा है। तो विश्व की सबसे अधिक लवणता वाली झील कौन सी है? वॉन लेक है बेटा, कौन सी आपकी वॉन लेक। तो 25 का आंसर क्या होगा? डी होगा। चलिए अगला देखेंगे, अतल, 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 ठीक है, निर्यात का क्या होगा? निर्यात का आयात होगा, ठीक है। अति का क्या हो जाएगा? अल्प हो जाएगा, अति का अल्प हो जाएगा, ठीक है। और अतल का क्या हो जाएगा? अतल का वितल, अतल का क्या हो जाएगा? वितल हो जाएगा। चलिए 26 का आंसर हो गया है, ठीक है। अगला हम देखेंगे रीयूजेबल ऑप्टिकल स्टोरेज का एक्रोनियम, ठीक है, इसका आंसर करिए, इसका आंसर करिए बेटा फटाफट, ठीक है।
इसका आंसर तो कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, ठीक है, तो कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल, ठीक है, तो कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल ये आपको याद रखना, कितनी बार पढ़ो लिखो उसको डिलीट करो, जो आपका सीडी रोम, ठीक है, तो कॉम्पैक्ट डिस्क रीराइटेबल इसका फुल फॉर्म होता है। ये क्या आपका रीयूजेबल ऑप्टिकल स्टोरेज एक्रोनियम है, ठीक है। चलिए एनसीजी की स्थापना, एनसीजी की स्थापना तो 1984 में एनएसजी की स्थापना होती है और यहाँ पर क्या होती है 1835 में आपकी असम, ठीक है, असम राइफल्स की, असम राइफल्स की स्थापना 1946 में किसकी होती है, फटाफट आंसर करो। एनसीजी की स्थापना कब होती है, 1948 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, नई दिल्ली में। कहाँ पर बेटा, नई दिल्ली में है। इसका ध्येय वाक्य मैंने आपको बताया था, अनुशासन एवं क्या है, अनुशासन और एकता, अनुशासन और एकता। तो अनुशासन और एकता क्या है इसका ध्येय वाक्य मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। एनसीसी की स्थापना कब होती है, 1948 में, और 1946 में किसकी होती है, होमगार्ड की। किसकी स्थापना बेटा, होमगार्ड की स्थापना होती। चलिए तो 28 का आंसर होगा बी होगा। अगला देखेंगे नेक्स्ट, अलेक्जेंडर वुचिच। अलेक्जेंडर वुचिच को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में, इटली की, अभी जस्ट बताया मैंने आपको, जॉर्जिया। इटली की कौन है बेटा, जॉर्जिया मेलोनी। जॉर्जिया मेलोनी कहाँ की है, इटली की है। ब्राजील की कौन है, ब्राजील का बेटा Lula, Lula da Silva, Lula da Silva कहां पर आपको ब्राजील में देखने को मिलेगा, ठीक है। हंगरी में अभी मैंने आपको बताया है केटलिन, कौन है बेटा, केटलिन नोवाक, ठीक है। तो केटलिन नोवाक, केटलिन नोवाक कहां पर आपके हंगरी में। और सर्बिया, सर्बिया की राजधानी क्या है, तो सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड है। मुद्रा क्या है यहाँ की, दिनार है। और यहाँ पर जो अलेक्जेंडर वुसिच 2017 से कार्यरत है, आपको याद रखना है। तो 29 का आंसर होगा बी होगा। नेक्स्ट, भारत का महानियंत्रक एवं परीक्षक, ठीक है, तो महानियंत्रक और महालेखा परीक्षक किसके लिए मित्र और दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में काम करता है, जरा इसका आंसर करिए। तो आपका जो सीएजी है, ये सीएजी कौन से भाग में है, तो भाग पांच में सीएजी है। आर्टिकल कहां से, तो आर्टिकल 148 से लेके 151 तक, आर्टिकल 148 से 151 तक क्या देखेंगे आप, सीएजी देखेंगे, आपको याद रखना भाग पांच में है। और ये क्या होता है, लोक वित्त का संरक्षक होता है। क्या होता है, लोक वित्त का संरक्षक, ठीक है। तो लोक वित्त का संरक्षक मतलब सरकार जनता का पैसा किस रूप में खर्च कर रही, कहां कर रही है, इसको देखने का काम करेगा आपका सीएजी। वर्तमान में सीएजी कौन है आपके, तो वर्तमान में सीएजी आपके गिरीश चंद्र मुर्मू। कौन है आपके, गिरीश चंद्र मुर्मू। तो गिरीश चंद्र मुर्मू वर्तमान में क्या आपके सीएजी हैं। और ये अपनी रिपोर्ट किसको देगा बेटा, राज्यों में राज्यपाल को और केंद्र में राष्ट्रपति को, जो संसद पटल पर रखेगा, और उसकी महीन रूप से जांच कौन करेगी आपकी लोक लेखा समिति, जिसमें 22 मेंबर होते हैं, ये आपको याद रखना है। 15 आपके लोकसभा से और आपके सात कहां से, सात आपके राज्यसभा से होंगे। प्राकलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है, इसमें 30 मेंबर होते हैं। आंसर क्या आएगा बेटा इसका, आंसर आएगा इसका ए आएगा। नेक्स्ट हम देखेंगे और नेक्स्ट में क्या है, दशरथ धोपे, ठीक है। तो दशरथ धोपे इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए, thank you, okay बेटा। इसके अलावा ओमवती कुमारी पाल, ठीक है, तो ओमवती कुमारी पाल और दशरथ धोपे और सुरभि शर्मा, सुरभि शर्मा इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए हैं। और जयराज सोनी, तो जयराज सोनी, सुरभि शर्मा और दशरथ धोपे और ओमवती कुमारी पाल, इनके लिए तालियां, इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए हैं। नेक्स्ट में देखेंगे लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते, लोकसभा सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देंगे बेटा, फटाफट आंसर करिए, फटाफट से आंसर कर दो कि लोकसभा का सदस्य अपना त्याग पत्र लोकसभा अध्यक्ष का उल्लेख कहां पर है, तो लोकसभा अध्यक्ष को देंगे। और लोकसभा अध्यक्ष का उल्लेख कौन से आर्टिकल में है, 93 में है। लोकसभा अध्यक्ष अपना इस्तीफा किसे देगा, उपाध्यक्ष को, और उपाध्यक्ष किसे देगा, अध्यक्ष को देगा। तो थर्टी फर्स्ट का आंसर क्या होगा, सी होगा। वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष कौन है, ओम बिरला है, आपको याद रखना है। Poverty and un British rule in India नामक किताब के लेखक कौन है, इन्होंने एक और किताब लिखी जिसका नाम है रस्तु गप्तर। क्या है बेटा, रस्तु गप्तर। तो रस्तु गप्तर नामक किताब के लेखक भी यही है। और ये बेटा क्या आपके ब्रिटिश पार्लियामेंट में, कौन सी ब्रिटिश पार्लियामेंट में, ब्रिटिश पार्लियामेंट में सांसद बनने वाले पहले भारतीय भी कौन थे, दादा भाई नौरोजी हैं। 1906 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के क्या करेंगे, कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता करेंगे। और यहीं पर क्या होता है, यहीं पर पहली बार स्वराज की मांग की जाती है। यहीं पर क्या होती है, यहीं पर पहली बार स्वराज की मांग की जाती है। तो Dada Bhai Naoroji grand old man of India, Bharat का वयोवृद्ध पुरुष, धन निष्कासन सिद्धांत भी इन्हीं के द्वारा दिया गया था। सब चीजें मैं आपको पढ़ा चुका हूं, रिवीजन करवा रहा हूं। 32 का आंसर क्या होगा बेटा, सी होगा। और नेक्स्ट में हम देखेंगे बेमेल को चुनिए, मंगल, चंद्रमा, बुध और पृथ्वी। ठीक है, फटाफट से आंसर करिए। ये जो आपका पृथ्वी है, क्या आपकी जो पृथ्वी है, पृथ्वी के बाद में आपका मंगल हो गया है, पृथ्वी हो गया है, मंगल हो गया है, इसके अलावा बुध हो गया है। ये सब किसकी परिक्रमा लगाते हैं, सब क्या करते हैं, तो सब किसकी परिक्रमा लगाते हैं, ये सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं। परंतु यहाँ पर ये जो पृथ्वी है, पृथ्वी के उपग्रह का नाम क्या है, तो पृथ्वी के उपग्रह का नाम चंद्रमा है। और चंद्रमा किसकी परिक्रमा करेगा, तो चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करेगा। तो बेमेल में आपका क्या आ जाएगा, चंद्रमा। 33 का आंसर क्या होगा बेटा, बी होगा। नेक्स्ट देखेंगे निम्नलिखित पूर्व भारतीय कप्तानों में से किसे जुलाई 2022 में, ठीक है, इनकी आत्मकथा का नाम क्या है, ए सेंचुरी। क्या बेटा, a century is not enough. ठीक है, a century is, a century is not, a century is not enough, a century is not enough नामक किताब के लेखक भी, मतलब इनकी आत्मकथा का नाम क्या है, a century is not enough. और इन्होंने क्या करा था, इन्होंने बेटा 20 साल पहले 13 जुलाई, 13 जुलाई 2002 में, 13 जुलाई 2002 में क्या होता है, 13 जुलाई 2002 में इन्होंने भारत को नेटवेस्ट ट्रॉफी जिताई। उसी उपलक्ष्य में 20 साल के बाद में 13 जुलाई 2022 में इनको अवार्ड दिया गया है। और प्रिंस ऑफ कोलकाता दादा गांगुली, सौरव गांगुली भारतीय टीम के पूर्व कप्तान, 2019 से 2022, 2019 से लेके 2022 तक बीसीसीआई के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। किसके, बीसीसीआई के। वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है आपके, रोजर बिन्नी। कौन आपके, रोजर बिन्नी वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष। चलिए 34 का आंसर होगा सी होगा। ये दादा आपके सामने है। हाल ही में भारत के पहले हिमालयन मसाला उद्यान का उद्घाटन कहाँ किया गया? शिमला। अरे सर शिमला में तो आलू अनुसंधान केंद्र है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। लखनऊ में सर गन्ना है, अरे गन्ने के अलावा यहाँ पर विष भी है, मीठा भी है, यहाँ पर आपका क्या है, वनस्पति भी है, यहाँ पर क्या है, औषधि भी है। तो सारे अनुसंधान केंद्र और ये कहाँ देखने को मिलेंगे आपको? लखनऊ में, ठीक है। रानीखेत, रानीखेत कहाँ पर आपके? तो रानीखेत उत्तराखंड, रानीखेत उत्तराखंड में क्या है, पहला हिमालयन मसाला पार्क, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्या है, 35 का आंसर बेटा बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट में जिया, इनके लिए तालियां, इन्होंने बहुत अच्छे आंसर किए, किसने? जिया ने। चलिए अगला देखेंगे कि संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा दिया है। फटाफट आंसर करो, फटाफट आंसर करिए इसका, ठीक है। हाँ चलिए आंसर करो बेटा फटाफट, कैसा लग रहा है? वीडियो को लाइक और शेयर भी करते जाओ, कभी थोड़ी बहुत शर्म आती हो तो, ठीक है। तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन 1992, इसको इंप्लीमेंट या लागू कब किया गया था? 24 अप्रैल को। कब लागू किया गया था? 24 अप्रैल 1993 में। और 24 अप्रैल को क्या मनाते हैं? पंचायती राज दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? पंचायती, ठीक है। तो पंचायती राज दिवस कब मनाते हैं? 24 अप्रैल को। कब से मना रहे हैं? 2011 से मना रहे हैं। पंचायत का उल्लेख कौन से आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 243 से लेके 243 ओ तक पंचायत का उल्लेख है। अगर पूछा जाए कि नगरीय पालिका, नगर का नगरीय निकाय नगर पालिका का उल्लेख कहां से कहां तक है, तो 243 पी से लेके आपका 243 जेड जी तक ये आपको देखने को मिलेगा। चलिए तो 36 का आंसर क्या होगा? सी होगा। समय कम है अपने पास, क्वेश्चन ज्यादा है। अगले क्वेश्चन का आंसर करिए बेटा फटाफट। सरकार ने हर साल जनवरी में किसके जन्म दिवस को पराक्रम दिवस, पराक्रम दिवस, ठीक है, 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में हम मनाते हैं। 125वीं जयंती किसकी थी? तो आपके सुभाष चंद्र बोस की। सुभाष चंद्र बोस बोले तो आपके नेताजी। इनको नेताजी किसका टाइटल किसने दिया था? तो इनको नेताजी का टाइटल दिया था आपके एडोल्फ हिटलर ने। किसने दिया बेटा? एडोल्फ हिटलर ने क्या किया, इनको नेताजी का टाइटल दिया। एडोल्फ हिटलर ने इनको क्या किया था? नेताजी का टाइटल दिया। जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, इन्होंने क्या करा बेटा, मई उन्नीस सौ उनतालीस में काय की स्थापना करी इन्होंने? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना। फॉरवर्ड, नए बच्चे हैं तो बेटा मैं रिवीजन करवा रहा हूं, क्या करवा रहा हूं? रिवीजन, ठीक है। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस है, तो सुभाष चंद्र बोस ने दिल्ली चलो का नारा दिया था। कौन सा बेटा? दिल्ली चलो का नारा दिया, दिल्ली चलो, ठीक है। और जय हिंद का नारा भी इन्होंने ही दिया था, दिल्ली चलो और जय हिंद का नारा, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। तो 37 का आंसर क्या होगा? बी होगा। चलिए अगला, मानव शरीर में टोकोफेरॉल की कमी किस स्थिति का कारण बनता है? ठीक है, scurvy, scurvy, vitamin C, vitamin C, scurvy, vitamin C, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। पहले यह भी बताया आपको मैंने, थ्री डी आपका विटामिन बी थ्री हो गया है, ठीक है, क्या हो गया? Vitamin B three. Beri beri आपका vitamin B one, B one thiamine, और बांझपन आपका विटामिन ई, इसे ब्यूटी विटामिन भी कहा जाता है। ये रहा आपका ब्यूटी विटामिन, देख लो आपके सामने। चलिए अगला देखेंगे, स्प्रेडशीट में डाटा किस रूप में आता है? फटाफट आंसर करो ब्यूटी विटामिन के बाद में, ठीक है। स्प्रेडशीट में डाटा जो आपकी रो और कॉलम, ठीक है, जो आपका रो और कॉलम में जो आप लिखते हो, रो और कॉलम जो आप बनाते हो, जो टेबल में आप चीजें लिखते हो, ठीक है, स्प्रेडशीट है ना, तो डाटा टेबल के रूप में। चलिए अगला देखेंगे, रो और कॉलम से बनने वाली टेबल को क्या कहा जाता है? स्प्रेडशीट कहा जाता है। फटाफट आंसर करिए। निम्न में से किस एक की ऊंचाई समुद्र तल से सबसे अधिक है? सबसे अधिक ऊंचाई किसकी? फटाफट आंसर करो। चलिए हाँ, फटाफट आंसर कर दो बेटा। चलिए तो देखो समय कम है। पारसनाथ, पारसनाथ कहां पर आपके? झारखंड में। कहां पर आपके? झारखंड में 1350 मीटर। पंचमढ़ी आपके मध्य प्रदेश में हो गया है, ठीक है। दोद्दा बेटा ये आपके कहां पर है? जरा आंसर करो। अन्नामुदाई, सबसे दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी आपकी? अन्नामुदाई। तो क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर बेटा क्या होगा? डी होगा। चलिए अगला देखेंगे, और अगले में है सचिन सिंह लोधी। तो सचिन सिंह लोधी ने बहुत अच्छे आंसर किए हैं। इसके अलावा सलोनी पाटीदार, तो सलोनी पाटीदार, सचिन सिंह, इसके अलावा पुरुषोत्तम नागर, पुरुषोत्तम नागर के लिए भी तालियां, इन्होंने बहुत अच्छा आंसर किए हैं। कपिल गुज्जर, कपिल गुज्जर के लिए तालियां। आशीष पटेल, इन्होंने बहुत अच्छा आंसर किए। पूजा जाट, ठीक है, तो पूजा जाट इन्होंने भी बहुत अच्छा आंसर किए हैं। तो पूजा जाट, आशीष पटेल, कपिल गुज्जर, पुरुषोत्तम नागर, सलोनी पाटीदार, सचिन सिंह लोधी, सभी लोगों के लिए तालियां, सभी लोगों ने बहुत अच्छे आंसर किए हैं। नेक्स्ट, हड़प्पा कालीन सबसे लंबा अभिलेख कहाँ पाया जाता है? जरा फटाफट आंसर कर दो, अपने पास समय कम है, समय कम है, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलो तो हड़प्पा कालीन अभिलेख, ये आपको पता है कि यहाँ से 10 चिन्ह मिले। क्या मिले आपके? 10 चिन्ह मिले साइन बोर्ड के साक्ष्य, ये आपको याद रखना है। यहीं से आपका खेल स्टेडियम मिला है। क्या मिला है? खेल स्टेडियम मिला है। और यहीं से क्या है, जल प्रबंधन की व्यवस्था सबसे अच्छी कहाँ देखने को मिलेगी? तो जल प्रबंधन की सबसे अच्छी व्यवस्था भी यहीं दिखाई पड़ेगी। ये हम धोलावीरा की बात कर रहे हैं, सबसे लंबा अभिलेख यहीं पर आपको याद रखना है। धोलावीरा आपके कहाँ पर है? तो धोलावीरा आपके गुजरात में। कहाँ पर बेटा? गुजरात में। चलिए तो 40 कौन सा है आपका? तो 41 का आंसर होगा बी। चलिए अगली क्लास मेरी फटाफट आंसर करो। दिए गए विकल्प में सही का चयन कर रिक्त स्थान भरे। माता पिता किशोर को स्वयं के अनुभवों से सीखने में मदद करते, स्वयं के अनुभव से सीखने में क्या करेंगे? मदद करेंगे, ठीक है। भारत के किस राज्य को सांस्कृतिक सर्वश्रेष्ठ गंतव्य के लिए अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? किसे सम्मानित किया गया बेटा 2023 से? फटाफट आंसर, ठीक है, तो फटाफट आंसर करिए किसे सम्मानित किया गया है? तो आपके पश्चिम बंगाल को। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री सर कौन है? ममता बनर्जी है। कौन है आपकी? ममता बनर्जी है। ममता बनर्जी की पार्टी का नाम क्या है? टीएमसी। क्या नाम है? टीएमसी, तृणमूल कांग्रेस, ठीक है। ये क्या है? एक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल है जो आपकी ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री है, आपको याद रखना है। इनको दीदी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दीदी। 2011 से क्या है ये सीएम है, तीसरी बार सीएम बनी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, न्यूजीलैंड के मूल निवासियों को किस नाम से जाना जाता है? आइनू। आइनू कहाँ के बेटा? अरे आइनू जापान के, आइनू जापान के हैं। मसाई कहाँ के आपके? केन्या के, केन्या के, ठीक है। एबोरिजिन्स आदिवासी जनजाति लोग कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के। कहाँ के बेटा?
ऑस्ट्रेलिया के। कहाँ के? ऑस्ट्रेलिया के, ठीक है। मवारी कहाँ के? न्यूजीलैंड के। कहाँ के हैं आपके? न्यूजीलैंड, ठीक है। तो न्यूजीलैंड के कौन आपके? तो न्यूजीलैंड के आपके मवारी हैं। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन। क्या है बेटा? वेलिंगटन। दुनिया के सबसे साउथ में सबसे दक्षिणतम राजधानी यही है, आपको याद रखना है। यहाँ के लोगों को कीवी कहा जाता, कीवी, कीवी। चलिए अगला देखेंगे नेक्स्ट वाला, और नेक्स्ट का क्या है? नेक्स्ट, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न कब मिला था? फटाफट आंसर करिए, अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न कब मिला बेटा? ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी की मृत्यु कब होती है? आपकी 16 अगस्त 2018 में इनकी डेथ होती है। इनकी समाधि स्थल का नाम क्या है? सदैव अटल, ठीक है। तो इनकी समाधि स्थल का नाम क्या है? सदैव अटल इनके समाधि स्थल है। इनका जन्म कब होता है? 25 दिसंबर 1924 में। 25 दिवस को क्या मनाते हैं? 25 दिसंबर को सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे मनाते हैं। भारत रत्न इनको 2015 में महामना मदन मोहन मालवीय के साथ में मिला था, ये आपको याद रखना है। 2014 में आपके सी एन राव, सी एन राव और सचिन को मिला था। सचिन सबसे युवा प्राप्तकर्ता भारत रत्न 40 वर्ष की उम्र में। चलिए तो 45 का आंसर होगा सी होगा। नेक्स्ट देखेंगे, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? अर्जुन देव पांचवें नंबर के गुरु, गुरु हरगोविंद दसवें नंबर के गुरु, गुरु तेग बहादुर नौवें नंबर के गुरु थे, ठीक है। चलिए तो अंतिम गुरु कौन थे? तो गुरु गोविंद सिंह थे, जिनका जन्म वन ट्रिपल सिक्स में कहां पर होता है? पटना में, पटना साहिब, ये आपको याद रखना है। खालसा पंथ की स्थापना करेंगे ये कब? 1699 में इन्होंने क्या करा था? खालसा पंथ की स्थापना करी थी। चलिए अगला देखेंगे, निम्नलिखित जनजाति, निम्नलिखित जनजाति में से कौन सी सिक्किम में पाई जाती? सिक्किम में पाई जाने वाली जनजाति, फटाफट आंसर करो जरा। सिक्किम में पाई जाने वाली जनजाति, कुछ नए बच्चे हैं बेटा, रिवीजन करा रहा हूं पुरानी क्लास का, ठीक है। सैटरडे को रिवीजन रखते हैं अपन, सैटरडे को क्या करते हैं, पूरे वीक का रिवीजन करवाते, ठीक है, इसलिए फास्ट होगा। तो आपकी जो लेप्चा जनजाति, लेप्चा और भोटिया कहाँ पाई जाती है? आपकी सिक्किम में पाई जाती है, ठीक है। चलिए अगला देखेंगे, पोंगल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता? पोंगल फेस्टिवल जो आपका नागालैंड में क्या मनाते हैं? हॉर्नबिल, नागालैंड में हॉर्नबिल हो गया है। असम में आपका बिहू हो गया, असम में बिहू हो गया। पंजाब में आपका बैसाखी हो गया, पंजाब में आपका बैसाखी हो गया, ठीक है। पोंगल फेस्टिवल आपके तमिलनाडु, फसल कटाई संबंधित 48 का आंसर होगा ए। चलिए अगला देखेंगे, और अगले में गौतम मालवी, तो गौतम मालवी के लिए ताली, गौतम मालवी के लिए ताली हो जाए। अनु, अनु गौरवेल, ठीक है, तो अनु गारवाल, ठीक है, तो ये कौन है आपकी? अनु गारवाल और गौतम मालवी, ठीक है। इसके अलावा नवल लोधा, नवल लोधा और सुमन कुशवाहा, ठीक है, तो सुमन कुशवाहा के लिए तालियां ने बहुत अच्छा आंसर किए हैं, नवल लोधा और इसके अलावा अनु गारवाल, ठीक है, और गौतम मालवी, सभी के लिए तालियां, सभी ने बहुत अच्छा आंसर किए हैं। और ये कल का होमवर्क देकर जा रहा हूं, कल 10 बजे आपको मिलना है, कल 10 बजे इसी चैनल पर आपकी मैराथन रहेगी, तो कल धुआं धुआं करना है, सभी बच्चों को आना है 10 बजे कल अपनी रहेगी। ये कल आपका टेस्ट रहेगा, शेड्यूल आप देख लीजिएगा। ये ई मैगजीन है बेटा, और SSC GD का कोर्स आप परचेस करना चाहते हैं जिसकी फीस ये है। I hope session पसंद आया होगा। वीडियो को like share, banking SSC foundation courses भी अवेलेबल है, इसकी पीडीएफ यहाँ मिल जाएगी आपको। और ये विनर्स का ऐप है, ऐप में क्या क्या फीचर्स है, यूट्यूब चैनल है। I hope आज का सेशन पसंद आया होगा। जाते जाते वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट के माध्यम से अपनी प्रतिक्रिया दीजिएगा। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. कल इंतजार रहेगा सुबह दस बजे इसी चैनल पर। Bye bye, good day, take care.